मुझे चंगाई देने के लिए उनका धन्यवाद। मैं एक हिंदू हूँ और ऊटी का रहने वाला हूँ। मुझे यीशु या bible के बारे में कुछ भी नहीं मालूम था। एक बार मुझे सर दर्द और बुखार के कारण अस्पताल में भर्ती किया गया। जैसे ही ग्लूकोज की एक बोतल चढ़ाई गई, अचानक मेरे हाथ और पैर सूझने लगे और उनका रंग बदलकर काला होने लगा। मेरी नाक और कान से खून निकलने लगा। डॉक्टर समझ नहीं पा रहे थे कि अचानक ऐसा क्यों होने लगा और उन्होंने पूरी तरह जांच पड़ताल शुरू कर दी। उसके बाद मुझे बड़े अस्पताल भेज दिया गया। वहां डॉक्टर मेरे रोग को समझ नहीं पाए और कह दिया कि मैं 48 घंटों से ज़्यादा जी नहीं पाऊंगा। साथ ही मेरे माँ बाप से बहुत से कानूनी पेपर्स पर हस्ताक्षर लिए, क्योंकि मेरी मौत नज़दीक आ गई थी। फिर मुझे केरला ले जाया गया और काले जादू से ठीक करवाने की कोशिश की गई, लेकिन हालत बदतर हो गई। मेरे पाँव का अंगूठा गलने लगा और दिन ब दिन अपने अंगूठे को सड़ता देख मैं परेशान हो गया। सोचिए कि कैसी हालत होगी जब कोई खुद अपने शरीर को सड़ता देखे। ये बड़ी उदास होने वाली हालत थी। तब मेरी एक चाची ने बताया कि कोयम्बतूर में एक ब्रदर जवाहर सैमुअल हैं जो लोगों को यीशु की महिमा से चंगा करते हैं। हम बड़ी आशा लेकर उनसे मिलने कोयम्बतूर गए, लेकिन वो वहां नहीं थे। वहां मुझे दोबारा अस्पताल में भर्ती कर दिया गया क्योंकि मेरी हालत और बिगड़ गई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में मुझे ब्रदर जवाहर सामुएल जी की प्रार्थना सभा में ले जाया गया। मंच पर मुझे पांच लोग उठाकर ले गए। प्रार्थना के बाद मुझे चर्च ले गए और रात को मेरे रहने का इंतजाम किया। जब मां ने दवा लगाने के लिए पट्टी खोली तो देखा घाव में से बड़े बड़े कीड़े निकल रहे हैं।
अपनी यह हालत देखकर मैं जोर जोर से रोने लगा और मैं बहुत ही दुख में डूब गया। लेकिन प्रार्थना के बाद मुझमें आत्मविश्वास बढ़ने लगा और लगने लगा कि चमत्कार तो जरूर होगा। दूसरे दिन ब्रदर जवाहर सैमुअल चर्च आए और मेरे लिए प्रार्थना की। मेरे पांव बड़े घिनौने लग रहे थे। पांव से मांस बाहर निकल रहा था। खून जमने की वजह से लाल हो गया था। डॉक्टर भी दवा लगाते वक्त दूर से ही दवा लगाते थे क्योंकि देखने से ही घिन आती थी। ब्रदर जवाहर सैमुअल ने अपने हाथों से प्रार्थना तेल घुटनों के नीचे तक लगाया और कहा, प्रभु की जल्द ही चंगाई तुम्हें मिलेगी। धीरे धीरे मेरे घाव भरने लगे। सड़न गला हुआ हिस्सा ठीक होने लगा और नई चमड़ी आने लगी। मुझे पहले क्यों नहीं पता चला कि आज भी चमत्कार होते हैं। यीशु की दया और ब्रदर की प्रार्थना द्वारा मैं चंगा हो गया। अब मैं खुद गाड़ी चला लेता हूँ, पहले जैसा काम भी संभाल लेता हूँ, बोझ भी उठा सकता हूँ। मुझ में काफी तंदुरुस्ती भी आ गई है। यह सब उस परमेश्वर की महिमा का असर है। अब मेरी एक सुंदर पत्नी और सुंदर बच्चा भी है और यह सब ब्रदर जवाहर सैमुअल के मार्गदर्शन और प्रार्थना के द्वारा ही संभव।